ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। हमारा लक्ष्य है संपूर्ण फरिश्ता बनना, बहुत लाइट होना, ताकि हम उड़ सकें। मन पर आज अनेक बोझ हैं मनुष्य के, लेकिन ज्ञान और योग के बल से जो आत्माएँ सारे बोझ प्रभु अर्पित करके बहुत हल्के हो जाते हैं, वही फरिश्ते बनते हैं। फरिश्ते अर्थात डबल लाइट, आत्मिक स्वरूप में भी स्थित और मन भी बहुत हल्का, शरीर भी लाइट का। ये प्रैक्टिस हमें करनी है। मैं आत्मा लाइट के शरीर में विराजमान हूँ और मेरे अंग अंग से लाइट और माइट की किरणें फैल रही हैं। बार बार प्रैक्टिस से हमारा स्वरूप बनेगा, क्योंकि जो स्मृति हम बार बार लाते हैं वही हमारा स्वरूप बनता जाता है, पर धीरे धीरे। दूसरी बात, बाबा के महावाक्यों में हमने सुना है, फरिश्ता अर्थात जिसका किसी से कोई रिश्ता न हो, लेकिन उनका रिश्ता सारे संसार से हो, अर्थात वो विश्व कल्याण के लिए होते हैं। आप सोचेंगे हमारे तो यहाँ रिश्ते ही रिश्ते हैं, तो हम तो फरिश्ते बन नहीं पाएँगे। रिश्तों में यदि आत्मिक भाव है, रिश्तों में यदि निमित्त भाव है, रिश्तों में यदि निर्मोह स्थिति है, तो हम फरिश्ते बन जाएँगे। रिश्ते अगर हमें खींच नहीं रहे हैं, उनके आकर्षण से हम परे हैं, उनसे हमारी कोई कामनाएँ नहीं हैं, कामनाओं से हम मुक्त हैं, तो हम फरिश्ते बन जाएँगे। तब सबसे रिश्ते होते भी हमारे रिश्ते अति कल्याणकारी होंगे, हमारे रिश्ते उन्हें पावन बनाने वाले होंगे, उन्हें सत्य राह पर दिखाने चलाने वाले होंगे। तो हम सभी अपने अपने स्थान पर, परिवारों में या सेवा केंद्रों पर रहते हुए अगर ये अभ्यास बहुत करेंगे, मैं फरिश्ता हूँ, पवित्रता का फरिश्ता, शांति देने वाला फरिश्ता, वातावरण और प्रकृति को पावन करने वाला फरिश्ता। तो घर में भी वाइब्रेशंस बहुत अलौकिक रहेंगे, सेंटर की सेवाएँ बहुत बढ़ेंगी, वातावरण भी दिव्यता से भरपूर हो जाएगा। हमें ये अभ्यास करना है, फरिश्ता अर्थात सर्व आकर्षणों से मुक्त। दिखाया है धरती से एक फुट ऊपर रहते हैं फरिश्तों के पांव, अर्थात धरती का, इस संसार का कोई भी आकर्षण उनको आकर्षित नहीं करता। हम देख लें, देखने की वस्तु, सुनने की वस्तु, खाने पहनने की वस्तु, धन, कार्य, इलेक्ट्रॉनिक्स के साधन हमें कितने आकर्षित कर रहे हैं। कोई मनुष्य आकर्षित कर रहा है। अगर हमें कहीं का भी आकर्षण है तो हमारी बुद्धि उधर जाएगी अवश्य, बुद्धि योग टूटेगा और वो थोड़े समय के लिए नहीं टूटता, वो लंबा समय के लिए टूट जाता है। इसलिए अगर हम फरिश्ता बनना चाहते हैं तो हमें सभी आकर्षणों से मुक्त होना पड़ेगा। फरिश्ता अर्थात संपूर्ण पवित्र, उसके पास व्यर्थ नहीं होता, उसको इस संसार की विकारों की कामनाएँ नहीं होती, वो इनसे परे परमात्मा आज्ञाओं का पालन करने वाला, उसकी शक्ति और पवित्रता से भरपूर होता है। तो आइए हम पंद्रह दिन बहुत पावरफुल प्रैक्टिस करें फरिश्ते स्वरूप की, और कुछ धारणाएँ ये अपनी चुन लें, पांच कम से कम, जिन पर हमें फोकस करना है। फरिश्ता माना बुद्धि योग एक से ही लगा हो तो हम फरिश्ते बन जाएंगे और तब हमारे द्वारा बाबा बहुत बड़ी सेवा कराएगा। हमें तो केवल बनना होता है, बनना काम हमारा है और सेवाओं में यूज करेगा हमें बाबा, शिव बाबा। तो आइए इस मंजिल की ओर तीव्र गति से आगे बढ़ें।
तो आप सबको बहुत बहुत thanks. Om Shanti.